जी शेक मेरा सावाज यह है कि टीचस डेव अगेरा शिर्क के बगएर थोड़े इदे मनाई जाती है हमारा सामाज में ना कैसा है अगर कोई मुसल्मान किसी बाहर ओम की मुशाबात इख्वियार करता है अगर वो किसी गहर कोई मुशाबात इख्वियार करता है तो उनी में से हैं तो किसी गहर कोई मुशाबात इख्वियार करना यह हमारी शरीयत के अंदर जायज नहीं है यह बहुत कभी तरीन अमल है और यह जो टीचर बेकी आपने बात की हम सब जानते हैं कि यह चीज़ कहां से आई है हमारी शरीयत के अंदर टीचर और वस्ताज का इख्वियार करना उसका अदब करना उसकी इख्विया तुपा देना यह किसी एक दिन के लिए नहीं है हमारी शरीयत में मौलिम की तीचर की वस्ताज की बहुत जादा आहमियत है अल्लाह के लिए नहीं से नहीं से नहीं है जो बड़ों का इहतराम ना करे चोड़ों के साथ शक्त ना करे और हमारे उल्मा की गदरदानी ना करे हमारे उल्मा की इज़त ना करे तो जो यह पीचर होते हैं उनका इहतराम करना हमारे दिन का हिस्सा है लेकिन उनके इहतराम का जो तरीका है यह तरीका हमें गहरों से सीखने की जरूरत नहीं है उनका इहतराम हर दिन करना है उसके लिए कोई एक दिन मक्सूस करना उसको सिलिबरेट करना पूरे साल असाथजा को जली करना और उन्हें किसी भी तरह की इज़त और इहतराम ना देना और एक दिन उनको बाज हदिया तुपा दे देना और गुलाब का बूल दे रेना और सिलिबरेट कर लेना ये मैं समझता हूँ ये बहुत बड़ी मुनाफ़कत नहीं ये हिस्टोक्रेसी है जो इत्कूल वाले भी करते हैं और पूरी दुनिया के सारे समारिस में मुलंगत हैं आप जा पैगाम जा देना चाहते हैं वस्तास के एक दिन खास नहीं है 24 घंटा अपने एक तालिब इनको पूरी जिन्दगी अपने वस्तास का इतराम करना है हमारी चरियत में हमारे असलाफ या तारिक पढ़े के आप हैरान रहे जाएंगे असातिजा की इज़त हमारे दीन के अंदर बसा अवकात ऐसी है कि उस तरह की इसलामी मदर्सा है आप देखें कि वहां पर तलबा अपने असातिजा का कितरे से इहतराम करते हैं वो है हकिके इहतराम है और साल के अंदर एक दिन खास कर लेना वो तहजीर जो मगरिब से आई ही है हमने उसको मगरिब से इंपोर्ट किया हुआ है और उसकी बुन्याद प है वस्तास का इहतराम हमेशा करना है ना तो यह की शराज दूरुस्त है क्योंकि इस चीज़ के अंदर खैर पव्लों की बशाबहत है